दोस्तों यह है Whiteboard Animation वीडियो Whiteboard Animation का इस्तमाल किया जाता है informative videos बनाने के लिए बहुत सारे लोग इसको हाज से लखने वाले वीडियो के नाम से भी जानते हैं इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे Whiteboard animations वीडियो आप बना सकते हैं इनिमिशन बनाने के लिए हम जिस सोक्ट्वेर के इस्तिमाल करने वाले हैं वो सोफट्वेर है VideoScribe और ये इस एनिमिशन सोफट्वेर के लिए सबसे popular application है एक साल के लिएकर इस सोफट्वेर को आप लेंगे तो ये 5-6000 के बीच में आ जाता है लेकिन अगर आप इसको test करना चाहते हैं तो आप free trial भी test कर सकते हैं हमने इसे download कर लिया है और यहाँ पर एक account भी बना लिया है तो हम यहाँ से email id और password डाल कर इस application को open कर लेते हैं जब आप इस application को open करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का interface दिखाई देगा सबसे corner में आपको लिखा दिखेगा creator new scribe यहाँ पर जो आपको दो file हैं दिख रहे हैं एक तो video scribe की दरफ से दी गई है और एक file हमने पहले बनाई थी यहाँ पर हमने एक intro बनाया था यहाँ पर यह जो intro है इसको मैं आपको पहले play करके दिखा देता हूँ किस तरह से यह intro मैंने बनाया था यह जो button है यहाँ से इसे play करेंगे यह देखी यह intro कुछ इस तरह से मैंने तयार किया था अब मैं आपको यही बताऊंगा कि यह सारी चीजें आप video scribe में कैसे तयार कर सकते हैं तो चलिए यह जो button है इससे बाहर निकलते हैं और जाते हैं create a new scribe के option पर जब आप यहाँ पर पहली बार इसको open करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का interface दिखाई देगा तो उपर यहाँ पर आपको कई सारे option मिलेंगे यह cut copy paste के हैं यह जो button है वो export करने के लिए है अगर आपको अपने slide में कोई music add कराना है तो यहाँ पर आपको जाना है अपनी अवाज अगर record करनी है या voice over करना है तो यहाँ पर जाना है कोई background अगर आपको बदल नहीं है अपने इस slide की तो आपको यहाँ पर जाना है इस पर क्लिक आपको करना है तो जब आप इस option को open करेंगे तो यहाँ पर आपको recently used image दिखाई देंगी recommended images का option यहाँ पर आएगा यह देखिए यहाँ पर धेर सारी जो image है अभी के समय में जो इस्तमाल की जा रही है ज़रूरत से ज्यादा वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगी अगर जो premium images है जो आपने purchase की है वो आपको यहाँ दिखाई देंगी और यहाँ पर धेर सारे जो arrow है buildings है call out options है emoji है अगर आपको money से related कोई clip art चाहिए तो आपको यहाँ मिल जाएगी पीपल से related कोई clip art चाहिए तो आपको यहाँ पर मिल जाएगी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगी तो आप देखेंगे यहाँ पर जो recommended images दी गई है वो आज का जो time चल रहा है जो corona time चल रहा है उस से related दी गई है कैसे आपको mask यूज करना है कैसे आपको हातों को sanitize करना है यह सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई है तो हम यहाँ पर यह जो पहला वाला जो clip art है इसको use करेंगे इसको हम select करेंगे और जैसे हम इसे select करेंगे तो देखे हमारी slide पर आ जाएगा तो यहाँ पर आप इसको कहीं भी खिसका के रख सकते हैं आप चाहें तो इसक तरह से घुमा भी सकते हैं जिस पोजिशन में आपको इसे रखना है उस पोजिशन में आप इसे रख सकते हैं जैसे आप इसको select करेंगे तो नीचे आपको यहाँ पर option or display होगा यह है set camera to current position यानि जो इसका virtual camera है वो यहाँ पर इस चीज़ को focus करेंगा आप देगे बीच बी तो यहाँ पर आपको select image का option मिलेगा इसके बाद graphic filters का option मिलेगा आप blur, glow, whiteness, saturation और contrast को बढ़ा सकते हैं यहाँ यह जो अगला option है वो है drawing option का और यह main option है जिसके लिए लोग इस software को इस्तिमाल करते हैं only draw strokes यानि यह जो lines बनी है इनको draw किया जाएगा यहाँ तीन option आप मिले देखेंगे draw, move in और feed in तो पहले draw वाला option हम देख लेते हैं और यहाँ से preview को check करेंगे तो यह देखिए यह जो stock है कोच इस तरह से draw किया जाएगा जब आप इस animation को play करेंगे यह देखिए इस तरह से बन गया अब दूसरा option हम use करते हैं यहाँ से यानि move in वाला और move in जैसे आप use करेंगे तो यह बताएगा कि यह आपके slide पर किस direction से पिक्चर है वो आएगी तो यहाँ से आप direction ले सकते हैं देखिए यह वाली direction हो या यह वाली direction हो इसके बाद में smooth चाहिए आपको overshoot चाहिए bounce चाहिए किस तरह का move in है वो चाहिए आपको किस तरह से जो image आएगी तो हम यहाँ पर smooth दे लेते हैं और play करके देखते हैं तो देखिए जो animation हमने जहां से लगाया था वहीं से animation इस तरह से move करता हुआ आएगा अब यहाँ पर आपको एक option और मिलता है कि यह image आपको full color में चाहिए सिर्फ outline में चाहिए ग्रे स्किल में चाहिए किस तरह से चाह यहाँ पर outline select करेंगे तो सिर्फ आपको outline दिखाए देगी कि किसी भी image की gray skill लेंगे तो colors आपके गाइब हो जाएगे और वो image जो है वो gray skill में यानि black and white में आ जाएगी आप यहाँ नीच आप देखेंगे option और है यह बहुत important है हर image के लिए आपको अलग अलग इस्तवाल कर करना है animation full कितने time का होगा pause कितने time का लिया जाएगा और जो आपका जो एक image से दूसरी image वाला जो transactions है वो उसमें कितना time लगेगा तो animation यहाँ पर 8 seconds का दिया गया है आप इसको जितना कम करेंगे उतना animation आपका fast होगा मैंने चार्ट सेकिंड पर कर दिया है प्ले किया यह द लिया इसके बाद मैं यहां पर आपको अगला जो option मिलेगा drawing hands का मिलेगा यहां से आप अलग अलग जाए कि जो वो ले सकते हैं तो यह red pen वाला हाथ है तो यह इस तरह से काम करेगा इसके बाद मैं यहाँ पर यह कुछ एक electric hand है वो इस तरह से काम करेगा यहाँ पर यह जो stencils है वो इस तरह से काम करेगा कुछ हाथ एक right hand दिया गया है एक left hand दिया गया है तो वो इस तरह से काम करेगा इसके बाद में यहाँ अलग अलग pen है वो दिये गये हैं आप किसी भी pen का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने animation के लिए green वाला pen अगर आप यूज करेंगे तो सिर्फ जो pen है वो आपके animation को मनाएगा तो pen हम लेके देख लेते हैं ग्रीन वाला और यहां से इसे okay करते हैं और यह जो नीचे बटन है इससे आपको okay करना है अब आपको देखना है कि animation काम कैसे करेगा कैसा लगेगा मेरा यह जो animation है जब मैं इसे record करूंगा यहाँ पर play का बटन आपको मिलेगा बस play करेंगे आप देखिए यह आपका animation बनके तयार हो गया और जब यह animation जो tick है उसको हटा देना है तो बारा से हम play करते हैं यह देखिए अब यह जो image है वो zoom नहीं होगी अब एक के बाद दूसरी image पर कैसे transfer करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ जब यह image आपकी complete हो जाए तो आपको एक image और यहाँ पर एड करानी है तो अब इस बार हम एक system करा लेते हैं और इसको हम थोड़ा से दूर रखेंगे यह उठा के हमने यहाँ पर रख लिया तो जब यह image complete बन जाएगी तो जो animation है आप नीचे देख रहे हैं यहाँ पर एक timeline चल रही है वो अगले animation पर चला जाएगा इसके लिए हम अलग से hand या draw जो कुछ भी है वो select कर कर सकते हैं तो हम यहां से इसके लिए यह जो लाल कलर की pencil है है उसको select करते हैं इसे यहां से OK करते हैं और इस animation की पर जैंगे और प्ले कर देंगे तो पहले यह प्ले होगा उसके बाद यह बाद यह वाला जो अनिमेशन है वह प्ले होने लग जाएगा तो इस तरह my big guide यहां पर आपको धेर सारे fonts मिल जाएंगे आप जो चाहें वो font ले सकते हैं यहां से इसको centerize करना है centerize कर दीजे और यहां से done कर लीजे इसको भी आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं अब पहले हमने कौन से animation add गया था यह वाला उसके बाद यह वाला फिर बाद में हमने text लिया है तो यह तीनों अपने क्रम से ही चलेंगे पहले यह animation आएगा उसके बाद यह आएगा और तीसरे नमबर पर यह वाला आएगा अगर आप इनका क्रम बदलना चाहते हैं तो यहां से उठा के आप इस timeline से किसी भी slide को आगे पीछे कर सकते हैं तो मैंने big guide जो है बीच में ले लिया है और उसके बाद मैंने जो computer है वो लगाया है आप देखिए इस पर डबल क्लिक करके मैं यहाँ पे इसका जो drawing hand है वो change कर दूँगा तो यह जो pen है उसे हम select करेंगे और इसके लिए लगए अब दुबारा से प्ले करके देखते हैं यहाँ पर आपको जाना है और प्ले कर देना है अब देखिए यह जो image है भी zoom नहीं हुई है अगर मैं इसको zoom पर लगा देता तो क्या होता यह तीनों images है वो एक साथ में हमें दिखाई देती हैं एक बार मैं आपको और करके दिखा देता हूँ यह zoom at end पर मैंने click कर दिया अब देखिए यहाँ पर click करने से क्या होगा कि जितने भी animation अभी हमने बनाए है उस साथ में एक जब last होगा slide का तो सब एक साथ दिखाई देने लग जाएंगे यह देखिए कुछ इस तरह से अब यह सब कुछ तो बन गया आप इस पर आवाज आप अपनी कैसे upload करेंगे उसके लिए आपको simple यहाँ पर जाना है इस पर click करना है और यहाँ पर आपको आपका microphone दिखाए देगा animation के साथ में आप यहाँ से आवाज को अपनी को record कर सकते हैं यहाँ पर यह जो option है वो है music add करने का अगर आप इस animation के साथ में कोई music लगाना चाहते हैं तो इस पर जाइए यहाँ पर ढेर सारे आपको music दिख जाएंगे मिनिट का चाहे 5 मिनिट का चाहे 15 मिनिट का तो उस पर जो music है वो लूप में play होता रहेगा आपको बारवार जो music है वो add करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो यहाँ पर यह जो option है यह इसकी white background को बदलने के लिए है अगर आप पर एक पेपर जैसी कुछ background आ गई हमें कोई और select कर लेता हूं यह मैंने marvel वाली कुछ select की है इसके बार मैं आपको एक और करके दिखा देता हूं यह देखिए अब यहाँ पर आप चाहें तो soft edges भी दे सकते हैं तो यहाँ से आपको select करना है और यह यह देखिए कुछ इस तरह का आपका जो animation है आपका जो whiteboard animation है वो दिखाए देखाए देखा एक बार से play करके देख लेते हैं यह देखिए और यह सब अभी जूम हो जाएंगे YouTube पर वीडियो बनाने के लिए इंफर्मेटिव वीडियो बनाने है यहां choices कि इसके इसके इस्तेमाल केजिए कर Hier दो व्धियो न करें तो यह दो यह जो शेयर वाला बटन है इस पर क्लिक करना है और आगर आप चाहते हैं के जो आपका वीडियो है वो लास में जूम करे कि इस पर टिक लगी रहने दीजिए अगर आप चाहते हैं कि जूम न करें तो टिक हटा दीजिए अब आप यहां देखेंगे आपको चार-बांच ऑप्शन में लेंगे अगर आप चाहते हैं कि यह जो अनिमेशन है वो पाउर पॉइंट में अगर आप यहां से कर सकते हैं अगर आप वीमो पे अपलोड करना चाहते हैं तो इसे यहां से कर सकते हैं यूट्यूब पे सीधे पब्लिश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप इसे अंबेड करना चाहते हैं इसका शेरिंग लिंक चाहते हैं यहां से ले यहां पर आपको वीडियो के साइज का उप्शन में लेगा तो यहां पर साइज दिया गया है फुल एचडी, स्टेंडर्ड एचडी और उसके बाद नॉर्मल साइज आप जिस भी साइज में चाहें उस साइज में अपने वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं यहां से मैं इसको एक नाम देता हूं तो यहां से मेरा अनिमेशन है डेक्स्टॉप पे सेव होने वाला है बस इसे यहां से ओके कर दीजिए और थोड़ी देर इंतिजार कीजिए यह जो आपका पूरा वीडियो है वो रेंडर होना शुरू होगा आपके सिस्टम की स्पीड के उपर भी डेपेंड करता है कि यह जो अनिमेशन है वो कितनी देर में बन जाएगा तो यह देखी एनिमेशन कंपलीट हो गया है वीडियो रेंडर होके तैयार हो गया है 13 सेकंड का यह एनिमेशन बना है चलिए इसे प्ले करके देख लेते हैं हमने वीडियो प्लेयर में तो आशा है यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा और आप वाइट बोर्ड एनिमेशन बनाना सीख गए होंगे और इसके साथ ही अगर आप हमारे इसी तरह के कंप्यूटर कोर्सिस करना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट PCSkill.in को जरूर विजिट करना बहुत सारे कोर्सिस यहां पर दिये गए हैं विद ISO Certified हिंदी में हैं बहुत सरल भाषा में हैं आपको बहुत अच्छे से सारी चीजन समझ में आने वाली हैं या फिर अगर घर पर बिना इंटर्ण के देखना हो तो हमारी पेंट्रैप कुर्सिस को जरूर और करना और इसी तरह के वीडियो अगर आपको और भी चाहिए तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना